दोस्तों, आज की सबसे बड़ी अपडेट भारत और ईरान की तरफ से निकल कर आ रही है। जैसा कि आप सभी लोग जानते हो कि इसराइल और हमास के बीच जब से युद्ध शुरू हुआ है, तब से गल्फ देशों में स्थित कई Iran Islamist political arm organisation काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हो गई हैं और उनकी तरफ से इसराइल के ऊपर हमले भी किए जा रहे हैं। और इन्हीं में से एक ऑर्गेनाइजेशन है Houthi rebels. Houthi rebels Yemen में स्थित सबसे बड़ा प्राइवेट आर्म ग्रुप है, जिसे ईरान द्वारा फंड किया जाता है, इसलिए इसे ईरान की प्रॉक्सी भी कहा जाता है। ये ग्रुप इतना ज़्यादा खतरनाक है कि इसके पास क्रूज मिसाइल से लेकर बैलिस्टिक मिसाइल्स भी मौजूद है। इस ऑर्गेनाइजेशन का सिर्फ एक ही टारगेट है और वो है इसराइल और अमेरिका की बर्बादी। हूती रिबल्स के पास जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो ये है कि इनका base international trading route Red Sea के काफ़ी करीब है, इसलिए ये ग्रुप जब चाहे किसी भी देश के कार्गो कंटेनर्स को अपने कब्जे में ले लेता है और ऐसा ही कुछ उन्होंने भारत के साथ भी किया है, जिससे रिलेटेड द हिंदू के एक न्यूज आर्टिकल का स्क्रीनशॉट आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं, जिसके according Yemen based Houthi rebels ने भारत आ रहे एक शिप को हाईजैक कर कर उस पर मौजूद 25 क्रू मेंबर्स को हॉस्टेजेस बना लिया है। रिपोर्ट्स की माने तो ये शिप एक ब्रिटिश कंपनी का शिप है जिसका नाम गैलेक्सी लीडर है और इस शिप को एक जापानीज कंपनी ऑपरेट करती है। जिस वक्त इस शिप को हाईजैक किया गया था उस वक्त ये शिप टर्की से भारत जा रही थी। इस शिप का यूज भारत टर्की से सामान को इंपोर्ट करने के लिए कर रहा था। हालांकि इस शिप में एक भी इंडियन सिटीजन मौजूद नहीं था, लेकिन इसमें कुछ लोग यूक्रेन से, कुछ बुल्गारिया से और कुछ लोग फिलीपींस और मैक्सिको से थे, जिन्हें छोड़ने के बदले में या तो पैसों की डिमांड की जाएगी या फिर इन्हें ऐसे ही जाने दिया जाएगा, जिसके बारे में अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता। अब इस शिप को हूती रिबल्स ने क्यों हाईजैक किया है, इसके बारे में हूती रिबल्स का कहना है कि उन्होंने इस शिप को इसलिए हाईजैक किया है क्योंकि उन्हें नहीं पता था कि ये शिप किस देश को बिलोंग करती है, लेकिन उन्हें ये शक है कि इस शिप का लिंक कहीं ना कहीं इसराइल से है और इस शिप से इसराइल को हथियार सप्लाई करने की कोशिश की जा रही थी, इसलिए उन्होंने इसे अपने कंट्रोल में लिया है। भारत के इस शिप हाईजैक को लेकर इसराइल की तरफ से भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग क्रिटिसिज्म देखने को मिल रहा है। इसराइल की डिफेंस फोर्सेज ने अपनी तरफ से एक स्टेटमेंट रिलीज करते हुए ये साफ कर दिया है कि उनका इस शिप से कोई भी लेना देना नहीं है और हूती रिबल्स ने जानबूझकर ईरान के कहने पर भारत की शिप को टारगेट किया है, क्योंकि इस वक्त ईरान भारत से बिल्कुल भी खुश नहीं है, क्योंकि जिस तरह से भारत ने इसराइल और हमास के बीच चल रहे युद्ध में इसराइल को अपना अनकंडीशनल सपोर्ट दिखाया है और इसराइल पैलेस्टीन को लेकर यूनाइटेड नेशन में इस बार भारत जिस तरह से न्यूट्रल रहकर एब्सटेन कर रहा है, इसे देखते हुए ईरान को डर है कि कहीं भारत प्रो इसराइल ना हो जाए और इसलिए उसने भारत पर दबाव बनाने के लिए इस तरह की हरकत की है। इसराइल की डिफेंस फोर्सेज ने भारत को यह भी चेतावनी दी है कि ये इस तरह का कोई पहला और आखिरी इंसिडेंस नहीं है। आगे आने वाले टाइम में ऐसे और भी कई अटैक्स होने वाले हैं, क्योंकि हूती रिबल्स पहले ही ये वार्निंग दे चुके हैं कि वो इसराइल और इसराइल के जितने भी सपोर्टिंग देश है, वो आगे उन्हें भी रेड सी में टारगेट करते रहेंगे। और अगर ये बात सही निकली और हूती रिबल्स ने अपना आतंक बढ़ाना नहीं छोड़ा तो या तो भारत को अपना शिपिंग रूट चेंज करना पड़ेगा या फिर भारत को दूसरे देशों के साथ मिलकर रेड सी के अंदर अपनी अपनी नेवी के थ्रू इस मामले को संभालना होगा। खैर, आप सभी लोगों को क्या लगता है, क्या भारत को इस तरह की कंडीशन को देखते हुए इंडियन ओशन में जाने वाले ईरान के कंटेनर्स और शिप्स को भी रोक लेना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट करके जरूर बताना। और जाने से पहले Asv Knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।